नमस्कार, मैं बॉबी झा MNS news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खास खबर। पहचान छुपाकर सरकारी अस्पताल में इलाज करा रहे थे पीएम मोदी के चाचा। सूरत के सिविल अस्पताल में बुधवार को तब हंगामा खड़ा हो गया जब स्टाफ को पता चला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चाचा कांतिलाल मोदी नाम बदलकर उनके अस्पताल में इलाज करा रहे हैं। असल में कांतिलाल मोदी ने पीएम से रिश्ते की बात इसलिए छुपाई थी क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनका दूसरे लोगों के मुकाबले अतिरिक्त ख्याल रखा जाए। कांतिलाल ने इलाज के लिए भर्ती होने के दौरान किसी को भी ये नहीं बताया था कि वो पीएम मोदी के रिश्तेदार हैं। उन्होंने खुद की पहचान छिपाने की कोशिश की जिससे पीएम के रिश्ते की बात सार्वजनिक न हो। हालांकि अस्पताल में जब पूछताछ हुई तो ये बात सामने आ गई। बुधवार को यूरिन इन्फेक्शन की समस्या के चलते कांतिलाल अस्पताल पहुंचे थे। जांच में उनका शुगर लेवल 323 और ब्लड प्रेशर 150 पाया गया। इन्हें मेडिसिन से सर्जरी विभाग में रेफर कर एडमिट कर लिया गया। हालांकि पीएम मोदी के भाई और परिवार के दूसरे लोग भी सामान्य जीवन जी रहे हैं। मोदी के चाचा कांतिलाल भी पीएम के नाम का इस्तेमाल करने से परहेज करते हैं और इसलिए ही उन्होंने पहचान छुपाकर सूरत के सिविल अस्पताल में भर्ती होने का फैसला किया था। 81 वर्षीय कांतिलाल सूरत के पाल अडाजन के रुद्र एजेंसी में रहते हैं। जेडीयू नेता की नीतीश को पीएम मोदी उम्मीदवार बनाने की मांग, कहा मोदी को बहुमत नहीं मिल रही है। बिहार में एक बार फिर नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बनाने की मांग होने लगी है। इस बार जेडीयू के ही एक नेता ने प्रधानमंत्री पद को लेकर नीतीश कुमार के नाम की पेशकश की है। जेडीयू नेता गुलाम रसूल बलियावी ने कहा है कि इस बार के चुनाव में पीएम मोदी को बहुमत नहीं मिल रहा है, इसलिए नीतीश कुमार को पीएम मोदी उम्मीदवार घोषित किया जाना चाहिए। जेडीयू नेता गुलाम रसूल बलियावी ने कहा, इस बार मोदी जी को बहुमत नहीं मिल रहा है, इसलिए नीतीश कुमार को पीएम मोदी उम्मीदवार के रूप में पेश करना चाहिए। जेडीयू नेता का यह बयान गठबंधन साथी बीजेपी को असहज कर सकता है। हालांकि गुलाम रसूल बलियावी वर्तमान में बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं। वह जेडीयू के राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं और इन्हें नीतीश कुमार का विश्वस्त माना जाता है। वहीं इससे पहले भी नीतीश कुमार के प्रधानमंत्री पद की दावेदारी की चर्चा राजनीतिक गलियारों में रही है। हालांकि नीतीश कुमार ने कभी पीएम बनने की इच्छा खुले तौर पर जाहिर नहीं की है।
और हर बार वह ऐसे बयानों को खारिज कर देते हैं। अब इस गुजराती ने पीएम मोदी को दिया डिबेट का चैलेंज। कांग्रेस और पीएम मोदी के बीच जारी जुबानी जंग में एक बार फिर से कांग्रेस के सैम पित्रोदा ने भी कूदने की कोशिश की है। उन्होंने गुजराती होने के नाते सीधे प्रधानमंत्री मोदी को उनके साथ बहस करने की चुनौती दे डाली है। बीजेपी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार के हर मोर्चे पर नाकाम करने का आरोप लगाते हुए कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा ने गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कहा कि वे भी गुजराती है, इसलिए उनके साथ डिबेट करें। पित्रोदा ने दावा किया है कि ऐसा माहौल तैयार कर दिया गया है जहां लोग तथ्यों पर विश्वास नहीं करते, बल्कि सोशल मीडिया पर प्रचारित किए जाने वाले झूठ पर भरोसा करते हैं। पित्रोदा ने मोदी पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के बजट का आधा हिस्सा प्रचार पर खर्च किए जाने का भी आरोप लगाया है। उन्होंने पीएम मोदी पर आरोप लगाया है कि मोदी ने जनता के पैसों पर दुरुपयोग अपने प्रचार और अपने विज्ञापन के लिए किया। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज प्ले स्टोर से MNS Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।